गुड मॉनिंग श्टुडेंट्स बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक पर फिर से आपके अपने PBR स्टडी में साथियों आज हम बात करने वाले हैं क्लाश 10th NCIT मैथ में दो चरासी वाले रैखिक समय करण में एकसरसाई 3.4 जिसमें question number हम पढ़ेंगे second और question number second का पहला दूसरा पार्ट हमने पढ़ लिया था तीसरा पार्ट और चौथा पार्ट आप homework करेंगे और हम देखेंगे question second का पाचवा पार्ट पाचवा पार्ट बड़ा जीब सा है लेकिन आसान भासा में समझ लीजिए तेहान से सुनना कक्षा 10 की NCRT गडित है exercise 3.3 खोल लीजिए किताब और देखिए question सुनना दूसरा का पाचवा भाग है कहरा कि किराया पर पुष्टक देने वाले किसी पुष्टकाले ने ये नियम लगा रखा है देखो मैं अपनी तरफ से थोड़ा बना के बता रहा हूँ actually question देखना book में क्या है किराया पर पुष्टक देने वाले किसी पुष्टकाले का पर्थम तीन दिनों का किराया एक नियत किराया है मतलब एक निश्चित किराया है कि तीन दिन में आपको इतना किराया देना पड़ेगा ठीक आगे कहरा उसके बाद परतेक आत्रिक्त दिन का आलग किराया है तो फिर आगे क्या होता पहले मतलब समझ लेना इतना कहने का यह मतलब है कि मान लेते हैं पुष्ट काले का पर्थम तीन दिन का तीस रुपया है अगर तीन दिन से ज़्यादा कोई किताब रखता है तो फिर हर दिन के हिसाब से पांच-पांच रुपय लगेगा इक्ष्ट्रा बाकी वो तो ददस रुपय लगेगा ही ठीक न यह मतलब है आगे कह रहा है कि सरिता ने साथ दिनों तक एक पुष्टक रखने के लिए 27 रुपया अदा किये भाई तीन दिन के लिए उसने एक किराया लगाया था तो सरिता ने साथ दिन तक पुष्टक रखी रही इसका मतलब चार दिन और जाता रखी थी हो तो यह सब करने के लिए उसने 27 रुपया अदा किये और इसकी अलामा सुसी ने एक पुष्टक को 5 दिन रखने के लिए 20 रुपया अदा किये तो फिर कह रहा है कि बताओ कि नियत किराया और अतरिक्त किराया कितना है चलिए बहुत आसान है मान लेते हैं इसको हम लिखिए माना नियत किराया बराबर एक्स रुपया कुछ भी कर सकते हैं मान सकते हैं न माना नियत किराया मतलब जो फिक्स किराया है इक्कॉल एक्स रुपया तथा अतरिक्त किराया equal y रुपया तो हमने मान लिया नियत किराया और अत्रिक्त किराया मान लिया यक्स और y रुपया अब आगे देखो क्या कहता है कहरा कि सरिता ने एक पुष्टक को साथ दिन रखने के लिए 21 रुपया दिए तो भाई साथ दिन अगर सरिता ने रखा पुछ तक को ध्यान से समझना तो पहले तो वो यक्स रुपया देगी क्यों देगी? क्योंकि ये निश्चित किराया था अब यहां प्रिस्णा नुसार लिख लो तो अच्छा रहेगा प्रिस्णा नुसार ये यक्स रुपया तो उसका निश्चित किराया था उसको देगी लेकिन उसने साथ दिन किताब रखा तीन दिन के लिए निशित किराया था बस फिर जो अगला चार दिन था उसके लिए वो क्या करेगा एक अलक किराया लेगा और अलक किराय हमने माना वाई रूपया तो साथ दिन के लिए रखेगी अगर तो साथ दिन का फिर क्या होगा ऐसा नहीं कि चारी दिन का अत्रिक्त किराया पड़ेगा जो लग वो होगा तो यानि की ये प्लस ये सात वाई ध्यान देना साथ वाई मतलब साथ और प्लस ये वाई का मतलब जो अतरिक्त किराया फिर टोटल मिलाके ओ दी थी 27 रुपया बत पक्की उसके बाद क्या कह रहा था साथियों सिकेंड इस्तिती में सुसी ने पांच दिन के लिए 21 रुपया दिये लिखो लो सिकेंड इस्तिती दूसरी सर्थ के अकॉर्डिंग सुसी ने पांच दिन के लिए यानि कि पांच वाई इकॉल कितना दिये 21 रुपया दिये तो यह समी करण 1 और समी करण 2 बन गया दोनों समी करण में X के गुडांक बराबर है लिख लो समी करण 1 वा 2 से तो यह X प्लस 7Y को 27 और यह X प्लस 5 Y को 21 दोनों को क्या करोगे गटा लोगे तो चलो गटा लेते हैं यह देखो कट गया यह माइनस प्लस यह 2Y कोल क्या हो जाएगा 6 हो जाएगा सिंपल सी बात है कितना हो गया 6 हो गया क्योंकि गटेगा नहीं है ठीक साथिओं एक बार ध्यान से समझना कुजिश्चन नहीं था ना कि बहुत अच्छे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन एक बार यहां पर आप यह देखो कि यहां पर पांच वाई है ना कि पांची दिन के लिए तो रखी थी ना वो पूस्तक हाँ पांची दिन के लिए रख रही थी तो यह घटेगा की जुडेगा घटेगा ठीक है बहुत अच्छे कोई दिक्कत नहीं अब यहां से वाई कमान निकालोगे तीन आएगा सिंपल सी बात है वाई कमान निकाल लेना तीन आएगा यानि कि वो अत्रिक्त किराय कितना लेता था पुष्तकाले 3 रुपया हर दिन के हिसाब से लेता था तो कहने का मतलब 7-5 दिन जब वो रखेगी तो 15 रुपया हो जायागा है ना अभी आगे सुनना वो जो 21 रुपया दी थी 5 दिन के लिए आपके हिसाब से तो 3 पचे 15 होना चाहिए ना लेकिन 20 क्यूं लिया पता है क्यूंकि वो जो 6 रुपया और लिया था उसका फिक्स किराया था अभी आगे देखो y कमान समी करण किसी में भी रख दो लिखो y कमान समी करण एक में रखने पर एक में रख दो x प्लस 7y कुल कितना है 27 y कमान 3 रुपया रखना है 3 रख दो तो x प्लस 7 गुड़ा 3 बराबर 27 इस तरह से आपका हो जाएगा दोस्तों x प्लस 21 बराबर 27 तो x बराबर हो जाएगा 27 माइनस 21 x बराबर 6 रुपया मैंने वही तो بتाया था ना यानि कि अब नीचे लिखो पुढकाले का पुढकाले का फिक्स किराया 5 फिक्स किराया 1 बराबर देखो मैं जो बोल रहा हूँ उसको सुन के लिखना मैं पूरा लिखता नहीं हूँ बात बोलता हूँ पूरा ठीक ना पुश्तकाले का फिक्स किराया यक्स बराबर कितना है 6 रुपया नीचे लिखना पुश्तकाले का अद्रिक्त किराया वाई इक्वल कितना आया था 3 रुपया तो यही दो निकालना था ना आ गया ना इस तरह से साथियो exercise 3.4 का आपका question number ये दूसरा का पाचवाँ पार्ट हो गया और ये exercise इसी तरह से यहाँ पे खतम हो चुकी है अगर आपको कोई question नहीं आता है तो आप उससे हमें पूँच सकते हैं और आपको अगर आपने paid करके class क को जॉइन किया है तो आपको एक दिन में 3-4 वीडियो इस तरह से मिल जाएंगे अगर आपने paid करके नहीं जॉइन किया है तो आपको YouTube पे कभी कभी class मिलती होगी है ना जिसको note करना है इसको screenshot ले लीजिए लिख लीजिए जल्दी करें screenshot लेके उतार लो इसको note कर लो फट स देर नहीं करो